कई बार ऐसा होता है कि height बढ़ ही नहीं पाती है और अपनी height को लेके tension में आ जाते हैं युगा एक age के बाद height बढ़नी शुरू नहीं होती और depression में आ जाते हैं कि height क्यों नहीं बढ़ रही कई और विज़े भी होती है height के ना बढ़ने की लेकिन आज हम आपको ऐसा Acupressure Point बता रहे हैं जिसको निरंतर दबाते रहने से आपकी Height जरूर बढ़ेगी अपने अनुभव हमारे सा Share अवशे करिएगा अगर आपकी Height कितनी बड़ी है हमें अवगत अवशे कराईगा हम हैं Astrologer और वास्तु कंसल्टन डॉक्टर रूमा श्री MD in Acupressure हैं इसी नाते आपको ये अड़्वाइज दे रहे हैं Master Diploma हमने किया है Acupressure में बहुत लंबा चोड़ा डिपलोमा था तो हमने किया और इसी लिए आपको सलह दे रहे हैं Acupressure के माध्यम से अपनी Height को आप कैसे बढ़ाएं Height Increase कैसे करें लंबाई कैसे बढ़ाएं जो भी आप कहें लंबाई अवश्य बढ़ेगी ये है ये है Left Hand इसमें आपको तीन निशान दिख रहे हैं जो पहली उंगली में है अंगुठी के पास वाली यानि इंडेक्स फ दगाने हैं Color Therapy नहीं है इन इस्थानों पर आपको Acupressure देना है Acupressure देने का तनिका ये होता है कि Acupressure के equipment आते हैं नहीं तो आप Pencil के द्वारा भी प्रेशर दे सकते हैं Pencil नुकी ली ना हो S का ध्यान रखें इस तरह से आप प्रेशर देंगे तो आपको अवश्य ही ला प्रेशर देवें इन इस्थानों पर आपकी हाइट निश्चित रूप से बढ़ जाएगी तो आईए आज का वीडियो शुरू करते हैं मैं हूँ Astrologer Dr. Umashree मेरे चैनल में आपका स्वागत है MD in Acupressure हूँ इस नाते आपको ये सला दे रही हूँ आप हमारे अन्य वीडियो देख सकते हैं अगर आपकी रूची जोतिष तंत्रमंत्र वास्तों में है तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं नहीं तो आप ऐसे ही हमारे द्वारा दी गई जानकरी देख सकते हैं लेकिन आपको चैनल का नाम याद रखना पड़ेगा जिसका नाम है Dr. Umashree यहां और भी मैं वीडियो एक्यू प्रिशर से सम्मनित अप्लोड करूंगी तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे तो वहतर रहेगा आईए आज का वीडियो शुरू करते हैं और बताना प्रादम करते हैं यह इंडेक्स फिंगर है तरजनी उंगली है पहली उंगल तो इसमें तीन जगे निशान लगे हुए हैं इन निशानों पे आपको प्रेशर देना है पैंसिल के माध्यम से पैंसिल नुकी लिना हो इसका ध्यान रखें तो आप देखिए यह निशान है यहां पर नाखुन के नीचे हैं दो निशान देखिए और तीसरा निशान नीचे है, मतलब मिड में है, मध्धे फाग में है, अंगुली के तो दो निशान देख लीजिए आप, इसका फोटो भी ले सकते हैं या वीडियो भी बार बार देख सकते हैं आपको थोड़ी प्रयास से समझ में आजाएगा, और इस पे आपको एक्यू प्रिशर देना है, यह एक्यू प्रिशर चेकिस्ता हम आपको बता रहे हैं, एक्यू प्रिशर के माध्यम से लंबाई कैसे बढ़ाएं, यह हम आपको बता रहे हैं खाली पेट अगर एक्यू प्रिशर देंगे तो उचित रहेगा हैवी नहीं होना चाहिए भोजन एक्यू प्रिशर चिकिस्टा के दुरान हलका फूल का भोजन करें पेट को लाइट रखें गैस इत्यादी ना होने दें तो आपको अत्यांत लाव होगा खाने से एक से दो घंटे पहले आपको एक्यू प्रिशर देना है या खाने की एक दो घंटे बाद आपको एक्यू प्रिशर देना है तब ही आपको लाव होगा इस चिकिस्टा में पूर्ण विश्वास रखें और शद्धा रखें तो आपको अवश्य ही लाब होगा तो I hope आज का वीडियो आपको समझ में आगया होगा अगर कोई क्वाईरी है तो हमें अवश्य बताईए एक बार फिर देख लिजे फिंगर को ये पहली उंगली है जिसको तरजनी या इंडेक्स फिंगर कहते हैं इसमें ये निशान आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको पैंसिल से दवाब देना है या प्रेशर अक्यूपमेंट आपके पास है जो नुकीला होता है पैंसिल की तरह ही होता है उससे भी आप प्रेशर दे सकते हैं किस तरह से प्रेशर देना है देख लिजे आप बता दीजी एक बार दस बार दबाना है और दस बार छोड़ना है ये करना है आपको इस से आपको तुरंत लाव हो जाएगा और कोशी दिनों में आप देखेंगे आपकी हाइट बढ़नी चालू हो गई है तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके अवश्य बताना Thank you so much